महिस्ट लामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स मुम्बरा में एक बार फिर हत्या की घटना से संसनी फैल गई है पुलिस ट्रेमिली जानकारी के अनुसार बेटी और उसके बॉइफ्रेंड ने मिलकर मा की बेरहमी से हत्या कर दी है आपको बताए दे कि आज दोपहर के बात जो है मुम्बरा के अंबेटकर नगर में फातिमा हाइट्स के चौथे मंजिल पर रहने वाली सबा मेहदी हाश्मी की हत्या होने की जानकारी सामने ताब आई जब सबा की एक करीबी रिष्टेदार सबा को फोन की तो उसका फोन बंद आ रहा था जिसके बाद वो रिष्टेदार उसके घर पहुंची और देखे की घर के दरवाजे पर ताला लगा हुआ था तो ताला तोड़ कर उसने जब अंदर देखा तो सबा की लाश पड़ी हुई थी जिसके बाद उसने इस घर्टा की जानकारी मुम्रा पुलिस को दी मौके पर एसीपी विलास शिंदे और सीनियर प्याई अशोक कडलक अपनी टीम के साथ पहुंच गए सीनियर प्याई अशोक कडलक ने बताया है कि मृत्तक सबा की बेटी को समझाती थी उसे रोकती थी इसी वजह से उसके बॉइफ्रेंड ने आज सबा को जान से मार दिया सबा के शरीर पर कई जगहां वार के निशान है हत्या करने के बाद सबा की बेटी इसका बॉइफ्रेंड मौके से फरार हो गए है मुम्रा पुलिस ने शव को कर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है और इस पूरे हत्या के मामले में फायार भी दर्च कर ली गई है और आरोपियों के तलाश में उम्रा पुलिस अब जूटी हुई है